Indore में आयोजित दो दिवसीय global investors summit का समापन हो गया है। समिट में सरकार को पंद्रह लाख बयालीस हजार पांच सौ चौदह करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव मिले हैं। इससे उनतीस लाख रोजगार के नए अवसर सृजित होने की उम्मीद है। इससे पहले समिट के दूसरे दिन आखिरी सत्र में तीन साल में भारत की इकोनॉमी को पांच ट्रिलियन में madhya pradesh के योगदान विषय पर चर्चा की गई। सेशन में राज्य सरकार की ओर से बताया गया कि 2026-27 तक madhya pradesh की इकोनॉमी इकतालीस लाख करोड़ हो जाएगी। समिट के समापन समारोह में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने निवेशकों से कहा कि आपके निवेश की एक पाई भी व्यर्थ नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि madhya pradesh ऊंची ऊंची उड़ान भरने के लिए टेक ऑफ कर रहा है।
मालवा निवाड़ में छह लाख पंचानवे हजार दो सौ अट्ठावन, रीवा शहडोल में दो लाख अट्ठासी हजार एक सौ उन्यासी, जबलपुर सागर में दो लाख इकतालीस हजार आठ सौ अंठानवे, भोपाल नर्मदापुरम में एक लाख पैंसठ हजार उनसठ और ग्वालियर चंबल में एक लाख बावन हजार एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के ये निवेश के प्रस्ताव प्राप्त हुए। इसका मतलब यह कि पूरे क्षेत्र, पूरे प्रदेश में अलग-अलग क्षेत्रों में ये निवेश के प्रस्ताव।